आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद हो आज के सुंदर पल के लिए और आप सबको Good Friday की बहुत सारी बधाइयां। परमेश्वर आपके जीवन में बहुत सारी आशीषों को लेकर आए। आइए हम सब मिलकर एक गवाही सुनेंगे, उसके बाद हम वचन और प्रार्थना में जाएंगे। आप हमारे साथ में बने रहें।
हमारे channel Hindi Bible message and prayer centre को सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे।
जय मसीह की। पीके ब्रदर अमृता सिस्टर, मैं अपनी एक गवाही देना चाहती हूँ। मैं हरियाणा से बोल रही हूँ। मेरा नाम गायत्री है। मैं अपनी बेटी के लिए प्रेयर करवाई थी, जो कि बहुत बीमार थी। उसे जॉन्डिस और इन्फेक्शन, लीवर इन्फेक्शन और बुखार था। मैं इसके लिए prayer center में प्रेयर कॉल की थी। उन्होंने एक सिस्टर ने मेरी बेटी के लिए प्रेयर की। मैं कई डॉक्टरों के पास गई थी, मगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। उन्होंने दवा किया मगर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मगर मैं प्रेयर के बाद मेरी बेटी उसी दिन से भली चंगी होने लगी और आज वो बिल्कुल स्वस्थ है और परमेश्वर की दया से बिल्कुल भी स्वस्थ है और अच्छी है। मेरी दूसरी गवाही है कि मेरे बेटे और ब्रदर इन लॉ जो बीमार थे, मैं उनके लिए प्रेयर करवाई थी। आज वो भी भले चंगे स्वस्थ हैं। मेरे बेटे को सर में चोट लगी थी, वो भी आज मेरा बच्चा भी सही सलामत है। मैं चाहती हूँ कि परमेश्वर जिस तरह सबके जीवन में कार्य कर रहे हैं वैसे सबके जीवन में कार्य करें। और पीके ब्रदर अमृता सिस्टर जो हम सबों के लिए जो लगातार प्रार्थना करते रहते हैं दिन रात, परमेश्वर उनको भी आशीषित करे, उनकी मिनिस्ट्री को आगे बढ़ाए।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज subah ki prathna में। और आज जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि Good Friday है, इसलिए हमारी तरफ से, हमारी पूरी टीम की तरफ से, Hindi Bible message prayer centre की तरफ से आपको Good Friday की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाइयां। हम में से बहुत सारे भाई बहन होंगे जो सोच रहे होंगे, अरे भाई आज तो Good Friday है, आज तो यीशु मसीह को क्रूस पर चढ़ाया गया, आज तो उस पर कोड़े मारे गए, उसका दुख का दिन था, तुम क्यों इसे गुड कह रहे हो, क्यों इसे अच्छा शुक्रवार कह रहे हो, क्यों इसकी बधाइयां हमें दे रहे हो। तो आज के इस, इस समय में हम लोग देखेंगे कि क्यों आखिर Good Friday मनाया जाता है, क्यों हम इसे Good Friday कहते हैं, जबकि ये तो यीशु मसीह की मृत्यु का दिन है, तो ये हमारे लिए दुख का विषय होना चाहिए, तो हमारे लिए अच्छा क्यों है, इस बात पर हम आज बातचीत करेंगे। और आज शाम हमारे साथ में लाइव में आप शामिल होइए और Good Friday को मैसेज को आप शाम 6 बजे से हमारे साथ में सुन सकते हैं और आराधना में हमारे साथ में शामिल हो सकते हैं। एक वचन हम लोग पढ़ेंगे, रोमियो की किताब उसका 5 अध्याय और 8 पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
परंतु परमेश्वर हम पर अपने प्रेम की भलाई इस रीति से प्रकट करता है कि जब हम पापी ही थे तभी मसीह हमारे लिए मरा। आमीन।
दोस्तों, यहां पर हम देखते हैं कि परमेश्वर का प्रेम इस रीति से मनुष्यों पर प्रकट हुआ कि जब सब मनुष्य गुनाह में लिप्त थे, जब सब मनुष्य पाप कर रहे थे, तब मसीह यीशु हमारे लिए मरा। आपके और मेरे लिए, हम सब के लिए, हमें पापों से छुटकारा देने के लिए, हमें उन पापों से क्षमा देने के लिए प्रभु यीशु मसीह आपके और मेरे लिए क्रूस पर बलिदान हुए, ताकि आपका और मेरा मेल परमेश्वर से हो सके, ताकि आपका और मेरे पाप क्षमा हो सके उसके लहू बहाने के द्वारा, उसके बलिदान के द्वारा, ताकि आप और मैं धर्मी करार दे सके उसके लहू के द्वारा, उसकी मृत्यु के द्वारा। इसलिए हम इसे Good Friday कहते हैं, क्योंकि आज के दिन प्रभु यीशु मसीह आपके लिए और मेरे लिए क्रूस पर बलिदान हुए। जिस उद्देश्य से उस धरती पर आए थे, वो उद्देश्य उन्होंने वहां पर पूरा किया और ये बात आपको और मेरे लिए अच्छी साबित हुई। क्यों? क्योंकि उसकी मृत्यु के द्वारा हमारा मेल परमेश्वर से हो गया, उसकी मृत्यु के द्वारा हम धर्मी करार हो गए, उसके मृत्यु के द्वारा हमारे गुनाह क्षमा हो गए। इसीलिए बाइबल कहती है यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका 3 अध्याय 16 पद के परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नाश न हो परंतु अनंत जीवन को पाए, वो नष्ट न हो परंतु क्या पाए, हमेशा की जिंदगी, मोक्ष पाए, उद्धार पाए। इसलिए परमेश्वर ने अपने बेटे प्रभु यीशु मसीह को इस धरती पर भेजा और वो आपके और मेरे लिए बलिदान हो गए, क्योंकि बाइबल कहती है बिना लहू बहाए पापों की क्षमा नहीं है। और पाप की मजदूरी तो मृत्यु है, अनंत काल की मृत्यु है, नर्क है। और आप और मैं, हम सभी मनुष्य गुनहगार हैं परमेश्वर की दृष्टि में। बाइबल कहती है कि एक भी धर्मी नहीं, हर एक व्यक्ति ने गुनाह किया है, हर एक व्यक्ति गुनहगार है। तो हमारे गुनाहों की क्षमा कैसे हो? लहू बहाने के द्वारा। किसका लहू? पवित्र मेमने का, निष्पाप निष्कलंक मेमने का लहू बहाया जाए, तब उसके लहू के द्वारा आपकी और मेरी गुनाहों की क्षमा हो जाएगी। और प्रभु यीशु मसीह वो मेमना बनकर इस धरती पर आए और वो क्रूस पर उन्होंने अपने आप को बलिदान कर दिया, ताकि आपका और मेरा परमेश्वर से मेल हो जाए उनके लहू बहाने के द्वारा। एक वचन हम लोग और पढ़ेंगे, पहला पतरस की किताब उसका 3 अध्याय और 18 पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
इसलिए कि मसीह ने भी अर्थात अधर्मियों के लिए धर्मी ने पापों के कारण एक बार दुख उठाया, ताकि हमें परमेश्वर के पास पहुंचाए। वह शरीर के भाव से तो घात किया गया, पर आत्मा के भाव से जिलाया गया। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है कि इसलिए मसीह यीशु ने अधर्मियों के लिए एक धर्मी ने अपने आप को बलिदान कर दिया। धर्मी प्रभु यीशु मसीह, जिस पर कोई दोष नहीं था, वो निर्दोष था, उसने अपने आप को बलिदान कर दिया ताकि आप और मैं पापों की क्षमा को पाएं। उसने दुख उठाया ताकि आप और मैं पापों की क्षमा पाएं। और प्रभु यीशु मसीह के क्रूस पर बलिदान होने के द्वारा आपको और मेरा मेल परमेश्वर से हो गया। हमें परमेश्वर ने उसके लहू के द्वारा खरीद लिया। अब आप और मैं परमेश्वर की संतान बन गए। बाइबल कहती है कि जितनों ने उस पर विश्वास किया उसने उन्हें परमेश्वर की संतान होने का अधिकार दिया। हम परमेश्वर की संतान बन गए प्रभु यीशु मसीह के लहू बहाने के द्वारा, उसकी मृत्यु के द्वारा। तो इसलिए यह दिन हमारे लिए एक अच्छा दिन है, खुशी का दिन है। आप मायूस बैठे न रहें, आप उदासी में न रहें, ये सोचकर कि आज तो मेरा प्रभु बलिदान हुआ, आज तो मेरे प्रभु के ऊपर बहुत कोड़े मारे गए, आज तो मेरे प्रभु ने दुख उठाए। नहीं, वो आपके खातिर हुआ। यदि आप इस बात को समझते हैं कि प्रभु ने आपके लिए ये सब कुछ किया, तो आपको खुश होना है और प्रभु की आज्ञाओं पर चलना है, प्रभु के नियमों पर चलना है। दुखी होके कुछ नहीं होगा, लेकिन आपको प्रभु के नियमों पर, उसके आज्ञाओं के अनुसार अपने जीवन को व्यतीत करना है। आज आपको चाहिए कि आप अपने जीवन में निर्णय लें, डिसीजन लें। जिस परमेश्वर ने अपना एक बेटा दे दिया, हम मुझसे इतना प्रेम किया, प्रभु यीशु मसीह ने इतना प्रेम किया कि मेरे लिए अपने आप को बलिदान कर दिया, तो मैं भी उससे प्रेम करूंगा, उसके पीछे चलूंगा, उसके आज्ञाओं पर चलूंगा। यह निर्णय आपको अपने जीवन में लेना है, क्योंकि यह आपके लिए खुशी की खबर है कि परमेश्वर आपसे प्रेम करते हैं और प्रभु यीशु मसीह के लहू बहाने के द्वारा आपका मेल परमेश्वर से हो गया। उसके बलिदान होने के द्वारा आपके गुनाह जो बहुत लाल रंग के थे वो सफेद हो गए। आप जो परमेश्वर से बहुत दूर थे, उसके लहू बहाने के द्वारा, उसके बलिदान होने के द्वारा आप परमेश्वर की संतान बन गए, उसकी करीबी में आ गए हैं। इसलिए दोस्तों, आज सुबह में मैं आपको उत्साहित करूंगा कि आपको निराश दुखी रहने की आवश्यकता नहीं है। आज आज आपको उत्साहित होने की, खुश होने की आवश्यकता है कि आज आपका मेल परमेश्वर से हो गया है, आज आपका छुटकारा हो गया है, आज आपने उन बा-, पापों के बंधन से छुटकारा पा लिया है, उस दुष्ट की गुलामी से आपने छुटकारा पा लिया है। इन बातों के लिए आपको परमेश्वर का धन्यवादित होना है। इन बातों के लिए आपको खुश होने की आवश्यकता है कि आप अब नरक के भागी नहीं हैं, बल्कि आप स्वर्ग के राज्य के वारिस हो चुके हैं।
आपको खुश होने की आवश्यकता है। तो आज सुबह में मैं आपको उत्साहित करूंगा, आज अपना मुंह लटकाए न रहें, बल्कि परमेश्वर से ये वादा करें कि प्रभु जैसे तूने मुझसे प्रेम किया मैं भी तुझसे प्रेम करूंगा, तेरे पीछे चलूंगा, तेरी आज्ञाओं पर चलूंगा, कोई गलत काम नहीं करूंगा, तेरे विरोध में कोई काम नहीं करूंगा। क्योंकि जब आप इस प्रकार से करेंगे तो परमेश्वर आपको बहुत बड़ा प्रतिफल देंगे कि आप उसके साथ में राज्य करेंगे। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुतायत से आशीष दे। और जरूर से दोस्तों आज शाम को हमारे साथ में 6 बजे लाइव में आप शामिल होएं, Good Friday की आराधना में जरूर से हमारे साथ में शामिल होएं। और आप लोगों के लिए खुशखबरी है, हमारा एक नया भजन जो कि अमृता मसीह ऑफिशियल चैनल पर आएगा 31 मार्च शाम 5 बजे। तो आप जरूर से जाकर उस चैनल पर जाएं, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और इस भजन को अवश्य सुनें। यदि आपको रील चाहिए इस भजन की तो आप जाकर हमारे इस WhatsApp नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, यहां से आप रील को डाउनलोड कर सकते हैं और अपने यूट्यूब में, फेसबुक में, Instagram में, अपने WhatsApp पर कहीं भी आप उस रील को यूज कर सकते हैं प्रभु की महिमा के लिए। सो प्रभु आपको आशीष दे।
मैं आशा करती हूँ प्रभु के इस सामर्थ्य वचन से आपने आशीष पाई है, सामर्थ पाई है और ये वचन आपकी लाइफ में कार्य करेगा। सो आइए मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान अति पवित्र महान सामर्थ्य पिता, हम आपका आदर और सम्मान करते हैं। प्यारे यीशु, आप हमारे जीवन के प्रभु हैं, आप हमारे जीवन में कार्य करने वाले प्रभु हैं। हम आपका आदर करते हैं पिता। अपने हृदय में पहला स्थान मेरे यीशु मसीह हम आपको देते हैं पिता। आप बहुत भले हैं, आप बहुत अच्छे हैं परमेश्वर। आपका धन्यवाद उस अगापे प्रेम के लिए पिता जो तूने मनुष्य से किया प्रभु, और वो प्रेम तूने तब किया प्रभु जब हम पापी ही थे प्रभु, और तूने अपने प्रेम को जाहिर किया कि तूने अपने प्राणों को हमारे लिए दे दिया प्रभु, ताकि परमेश्वर जो कोई इस बात पर विश्वास करे कि यीशु मेरे लिए मारा गाड़ा गया और मेरे लिए तीस, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, तो प्रभु आपने कहा है कि जो इस बात पर विश्वास करेगा वो अनंत जीवन को पाएगा, वो उद्धार को पाएगा। मैं धन्यवाद करती हूँ परमेश्वर, वो उद्धार की योजना प्रभु तूने हमारे लिए बनाई, वो पापों की क्षमा के लिए प्रभु तूने अपने लहू को हमारे लिए बहा दिया। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता, सच में प्रभु ये आनंद की बात है प्रभु, यदि तू हमारे लिए नहीं मरता प्रभु तो प्रभु हम नहीं बचाए जाते। मेरे पिता मैं धन्यवाद करती हूँ तेरे बलिदान के लिए परमेश्वर प्रभु जो तूने हम सब के लिए दिया प्रभु। आज हर एक जन प्रभु उस बलिदान के लिए धन्यवादित हो सके अपने मन से प्रभु, उस सेक्रीफाइस के लिए प्रभु जी, उस क्रूस की मृत्यु के लिए प्रभु जो तूने हम सब के लिए सही प्रभु, उसके लिए हम आज धन्यवादित हैं प्यारे अब्बा। आपका धन्यवाद हो प्रभु, आपकी महिमा हो प्रभु यीशु। हालेलुया।
Thank you father Lord. धन्यवाद करते प्रभु, आज हर एक जन प्रभु इस बात से आनंदित हो सके पिता कि उनके गुनाहों के लिए प्यारे यीशु आप क्रूस पर चढ़ाए गए परमेश्वर। आ हम सब के गुनाह आपने क्रूस पर उठाए पिता, इस बात के लिए तेरा धन्यवाद प्यारे प्रभु। और हमें छुटकारा दे दिया उन पापों से, उस पाप की मजदूरी मृत्यु से प्रभु। प्रभु आपने हमें छुटकारा दिया, मैं आपका धन्यवाद करती हूँ पिता। आज प्रभु हर एक जन प्रभु इस दिन को पिता अपने जीवन में प्रभु एक बेस्ट दिन के रूप में परमेश्वर पिता एक्सेप्ट करके प्रभु तेरे नियम, तेरे आज्ञाएं प्रभु अपने जीवन में फॉलो करने के लिए आगे बढ़ सके। और आज हर एक जन प्रभु निश्चय कर सके प्रभु कि जैसा कि तेरा वचन कहता है, जैसे कि तूने आज्ञाएं दी है प्रभु, उस आज्ञा को अपने जीवन में मानकर प्रभु हम आगे बढ़ सके पिता। और धन्यवाद करते प्यारे परमेश्वर, जो जो आज्ञाएं परमेश्वर तूने हम सबको दी है पिता, उस आज्ञा को हम अपने जीवन में प्रभु उसे पूरा कर सके पिता। सच में मेरे खुदावंद हमारे चलने फिरने उठने बैठने से परमेश्वर हम तेरी आज्ञाओं को पूरा कर सके प्यारे परमेश्वर पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ। यदि आज भी बहुत से लोग पाप में हैं, गलत कामों में है पिता, तो आज इस दिन में मेरे परमेश्वर पिता वो एक निश्चय लेने पाए कि प्रभु हम उन सारी बातों को छोड़कर तेरे वचनों के अनुसार चलने पाएंगे पिता। होने दीजिए ये डिसीजन लेने में आज आप इन भाई बहनों की सहायता और मदद करें। हर एक जन परमेश्वर आज के दिन में प्रभु अपने जीवन के लिए एक बेहतर निर्णय ले सके परमेश्वर। हर एक पाप को, हर एक गलत कामों को, बुरी लतों को छोड़ने का निश्चय परमेश्वर आज ही करने पाए। मेरे साथ मिलकर यदि आज आपके लाइफ में कोई भी ऐसी प्रॉब्लम है जिसे आप छोड़ना चाहते हैं, जो गलत काम आपको लगता है कि आपकी लाइफ में हो रहे हैं, उन बातों को आज प्रार्थना के माध्यम से प्रभु के आगे रखें। प्रभु ने अपने आप को बलिदान किया, आप उन गलत कामों को प्रभु के लिए बलिदान करें। मेरे प्रभु यीशु मसीह मैं प्रार्थना करती हूँ पिता, आज हर एक जन ने प्रभु निश्चय किया है कि जो गलत काम प्रभु, जो ईर्ष्या, जलन, कड़वाहट, दूसरे के प्रति मन मिटाव, गलत बोलना, दूसरों को गाली देना और गलत सोचना, ये सारी बातों को प्रभु आज हर एक जन ने प्रभु आपके आगे रखा है पिता। उन चीजों को अपने आप से दूर करने का आज निश्चय परमेश्वर आपके बेटे बेटियों ने आज किया है परमेश्वर। तो होने दीजिए परमेश्वर पिता कि सुबह में परमेश्वर हर एक जन प्रभु इन बातों से छुटकारा पाए, इन बातों पर विजय पाने पाए पिता। जैसे कि तूने पाप पर विजय पाई परमेश्वर पिता, उसी प्रकार ये भाई बहन भी प्रभु अपनी उन गलत कामों पर, उन बुराइयों पर विजय पाने वाले हो सके और तेरी आज्ञाएं और तेरी विधियां और तेरे जो बातें हैं उन्हें फॉलो करके प्रभु आगे बढ़ सके। प्यारे प्रभु मैं धन्यवाद करती हूँ कि आज आपने छुटकारा दिया एडिक्शन से, बुरी लतों से, गलत स्वभाव से, गलत आचार व्यवहार से प्रभु, गलत चाल चलन से परमेश्वर आपने छुटकारा दिया प्रभु। आपने इनके बच्चों के लाइफ में, इनके परिवार में, इनके पर्सनल लाइफ में, इनके जॉब के क्षेत्र में, हर एक क्षेत्र में परमेश्वर पिता आप आज के दिन में कार्य कर रहे हो। एक बड़े चेंज, एक बड़ा, एक बड़ा आश्चर्य कर्म प्रभु इनके लाइफ में आज के दिन में होने पाए पिता परमेश्वर। Thank you father. सच में प्रभु ये हमारे लिए शुभ शुक्रवार है परमेश्वर पिता। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता कि आज के दिन में प्रभु तूने बड़ा ही कार्य प्रभु हम सब के लिए, पूरी मनुष्य जाति के लिए किया खुदा। मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे प्रभु, आज हर एक जन हृदय से प्रभु धन्यवाद की भेंटों को आपके सम्मुख लेकर आ रहे खुदा। पिता मैं प्रार्थना करती हूँ आज जितने भी लोग दुष्ट आत्मा के बंधनों में पड़े हैं प्रभु यीशु तेरा धन्यवाद, क्रूस की मृत्यु के द्वारा उन बंधनों से आपने उन्हें आजाद कर दिया प्रभु। इस बात पर विश्वास करने के द्वारा आज ये छुटकारा पाने पाए प्रभु। हर एक बीमारी, हर एक पाप को तूने ऊपर क्रूस पर उठा लिया, आज इस बात पर विश्वास करके प्रभु हर एक बीमार व्यक्ति, हर एक दर्द में, हर एक तकलीफ में, हर एक जो हॉस्पिटल में है, अपनी बुरी कंडीशनों में है प्रभु, वो विजय पाने पाए पिता, वो चंगाई को विश्वास से अपने जीवन में लेने पाए। धन्यवाद पिता कि तेरे कोड़े की मार के द्वारा, तेरे क्रूस पर चढ़ने के द्वारा प्रभु जी पिता आपने हमें हर एक पाप, हर एक अपराध, हर एक बीमारी से आजाद कर दिया प्रभु। धन्यवाद। हर एक जन को आपने बीमारियों से आजाद किया प्रभु, मैं धन्यवाद करती हूँ। हर एक श्राप से आपने आजाद किया प्रभु, मैं धन्यवाद करती हूँ। हर प्रकार की दुष्टता की बातों से आपने आजाद किया, मैं धन्यवाद करती हूँ पिता। धन्यवाद प्रभु कि आज का ये Good Friday इनके जीवन में बहुत ही बड़ा आश्चर्य कर्म और बहुत सारी गुड न्यूज को लेकर आने वाले हो सके पिता। आज बहुत से लोग परेशान हैं बहुत सी बातों के लिए प्रभु, मैं नहीं जानती पिता वो अपने घर के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने ख-, अपने बहुत सी बातों के लिए, अपने काम ना होने के लिए प्रभु परेशान है खुदा। तो आज के दिन में प्रभु सबके लाइफ में प्रभु गुड न्यूज आने पाए पिता परमेश्वर प्रभु, इनके काम सफल होने पाए, इनकी जरूरतें पूरी होने पाए, ये कर्ज मुक्त होने पाए, इनके लिए अच्छे से अच्छा और बेहतर इंतजाम आप करें, बेस्ट से बेस्ट आप इन्हें दे परमेश्वर पिता। धन्यवाद। आज जितनों ने अपनी प्रार्थना विनतियां प्रभु Instagram, फेसबुक, टेलीग्राम के माध्यम से भेजी है प्यारे प्रभु, मैं धन्यवाद करती हूँ कि हर एक प्रार्थना को आपने सुना, उत्तर हाँ आमीन में दिया है। और प्रभु आज की सुंदर सुबह प्रभु जो हमने देखी है पिता, हम धन्यवादित हैं क्योंकि रात भर में प्रभु तूने हमें संभाला और सुरक्षित रखा। और इस नए दिन को प्रभु हम आपके नाम से शुरू करते प्रभु, और चाहते हैं कि इस दिन में तेरे आश्चर्य कर्म जीवन के हर एक क्षेत्र में प्रभु तेरे लोगों के लाइफ में होने पाए पिता। और हर एक जन प्रभु आत्मिकता में, तेरे वचन में और संगति में बढ़ता चला जाए और तेरा राज्य हर एक व्यक्ति के द्वारा बढ़ने पाए पिता। इनके अंदर बीज बोया गया है प्रभु, ये औरों के अंदर बीज बोने पाए पिता। धन्यवाद करते हैं प्रभु जिन्होंने आपके राज्य में प्रभु अपने बीज को बोया है परमेश्वर, सौ गुना फलवंत करे, वो निश्चय अपनी कमाई को खाने पाए। बरकतें आप इनके परिवार में दे, प्रॉस्पेरिटी को इनके लाइफ में दे, इनके पास सब कुछ हो पिता, उत्तम से उत्तम भली से भली वस्तु आपके लोगों के पास पाई जाए प्रभु। धन्यवाद। हर एक जन को प्यारे यीशु आपके नाम से आशीष देते हैं और इस पा-, प्रार्थना को आपके आगे रखते हैं। धन्यवाद प्रभु उस क्रूस के बलिदान के लिए जो तूने हमारे लिए दिया और हमारे पापों को उठा लिया पिता। एक नया जीवन और उद्धार, छुटकारा तूने बदले में दिया पिता। इस अगापे प्रेम के लिए तेरा धन्यवाद। धन्यवाद के साथ प्रार्थना यीशु के नाम से मांगते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।